क्या आप इस चीज़ को लेके कंफ्यूज्ड है कि आपको एक Normal Calculator इस्तेमाल करना चाहिए या फिर एक Scientific Calculator? अगर ऐसा है तो you are at the right place. इस video को पूरा देखें और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। चाहे आप एक Student है, Businessman है, Accountant है, एक Shop चलाते हैं, मतलब किसी भी काम के लिए आपको इन दोनों में से कौन सा calculator इस्तेमाल करना चाहिए ये मैं आज आपको detail में समझाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल के साथ इन दोनों कैलकुलेटर्स के फंक्शनल वर्किंग समझाए हैं, जिसमें मैंने एक सिंपल सा कैलकुलेशन दिखाया है जिसमें Normal Calculator में अलग और Scientific Calculator में अलग answer आ रहा है। तो जैसा कि आप इस video क्लिप में देख सकते हैं, मैं यहाँ पे इक्वेशन 4 प्लस 4 डिवाइडेड बाई 4 टाइप कर रहा हूँ और is equal to click कर रहा हूँ। तो स्क्रीन की left hand side Normal Calculator जो है उसमें answer 2 आ रहा है और right hand side Scientific Calculator में answer आ रहा है 5। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इनमें से कौन सा सही है और कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए। तो कौन सा calculator सही है और कौन सा आपको इस्तेमाल करना चाहिए, इन दोनों के अलग-अलग जवाब है मेरे पास। सही की बात करें तो दोनों ही calculator सही है, दोनों में करेक्ट answer ही मिले हैं हमें, बस फर्क है इनके वर्किंग ऑपरेशंस का। Normal Calculator वर्क करता है based on implementing and applying first sign first, मतलब जो पहली साइन आप डालोगे calculator में वो पहले सॉल्व होगी। जैसे कि हमने जो एग्जांपल लिया था यहाँ पे 4 प्लस 4 डिवाइडेड बाई 4, तो इसमें 4 प्लस 4 पहले सॉल्व हो गया और ऑटोमेटिक हमारे Normal Calculator ने इसका answer डिस्प्ले कर दिया 8 बिना इज इक्वल टू प्रेस किए। फिर डिवाइड बाई 4 करते ही ये 8 डिवाइड हो गया 4 से और answer आ गया 2। पर जब हम यही वैल्यू Scientific Calculator में टाइप करते हैं तो ये फंक्शन करता है ऑन BODMAS, मतलब BODMAS rule. तो इसका सिंपल सा फंडा है, सीक्वेंस में सभी चीजें सॉल्व होगी। बी फॉर ब्रैकेट्स, अगर आपने कोई ब्रैकेट डाला है तो वो सबसे पहले सॉल्व होगा। फिर ओ फॉर ऑर्डर और पावर, मतलब अगर two raise to five, three raise to seven, under root two मतलब two raise to one by two, ऐसा कोई पावर में अगर हमने वैल्यूज डाली है तो उसको दूसरी प्रायोरिटी दी जाएगी। फिर आता है डिवीजन, तो डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में सबसे पहले जितनी भी साइन हो सबसे पहले सॉल्व होगी डिवीजन की साइन, मतलब इंप्लीमेंट होगी डिवीजन की साइन। डिवीजन के बाद अब आता है मल्टीप्लिकेशन, पहले सॉल्व होगी सभी डिवीजन वाली साइंस, फिर सॉल्व होगी मल्टीप्लिकेशन वाली साइंस, फिर आता है एडिशन और लास्ट आता है सब्ट्रैक्शन। तो ये Scientific Calculator में क्या होता है कि ये जो BODMAS BODMAS का रूल है उसके अनुसार हमें answer मिल जाता है। सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व हो जाता है ऑटोमेटिकली, फिर ऑर्डर और पावर जो है वो सॉल्व हो जाता है, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन और लास्ट में सब्ट्रैक्शन सॉल्व होता है। तो इसमें हमने जो एग्जांपल देखा 4 प्लस 4 डिवाइडेड बाई 4 वाला, तो अकॉर्डिंग टू BODMAS रूल यहाँ पे देखिए एडिशन से पहले डिवीजन आ जाता है। तो इसमें क्या हो गया कि डिवीजन पहले सॉल्व हो गया 4 डिवाइडेड बाई 4, तो इसका answer आ गया 1, और बाद में सॉल्व हुआ एडिशन, तो 4 प्लस 1 हो गए 5।
तो इसलिए Scientific Calculator में हमारा आंसर आ गया फाइव और Normal Calculator में जो आंसर आया था वो था टू। तो इसका यह मतलब हुआ कि ये दोनों ही Calculator सही है। तो चलिए अब बात करते हैं कि इनमें से कौन सा Calculator आपको इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसका आंसर है एक Scientific Calculator. बेसिकली क्या है कि हमें हमारी रिक्वायरमेंट्स देखनी है ना, तो हमें ये Normal Calculator के फंक्शंस की ज़रूरत है जिसमें पहली साइन पहले सॉल्व होती है, और ना तो हमें ये BODMAS रूल की Scientific Calculator में रिक्वायरमेंट है। हम उस पर डिपेंड नहीं रह सकते। हो सकता है हमें सब्ट्रैक्शन पहले सॉल्व करना हो, पर अकॉर्डिंग टू BODMAS सब्ट्रैक्शन बाद में सॉल्व हो रहा है। तो इसका सिंपल सॉल्यूशन है कि एक्चुअली अगर हम ब्रैकेट्स यूज़ करें तो जो भी वैल्यूज हम पहले सॉल्व करना चाहते हैं वो हम कर पाएंगे ओनली बाय यूजिंग ब्रैकेट्स। और ये ब्रैकेट्स सिर्फ एक Scientific Calculator में ही मिलते हैं और जिसमें हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसका सीधा सीधा ये मतलब हुआ कि हमें Scientific Calculator ही इस्तेमाल करना चाहिए, but don't forget to use the brackets. हमने जो एग्जाम्पल देखा था उसमें ब्रैकेट्स यूज़ नहीं किए थे, वरना हम कोई भी साइन पहले सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये video अच्छा लगा, और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल Civil Engineering Forum को सब्सक्राइब जरूर करें। This is all for today, thank you for watching.